नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका टार्गेट विद आलोग ऑनलाइन क्लासेज में जहां हम लोग जुनियर के लिए तैयारी की बात कर रहे थे उसी कड़ी में आज तीसरे लेक्चर कियो हमने पीछे क्या बात किया था तो हमने आप से पीछे कहा था कि यह जो रर्नीतिय हम बनाते हैं जो हम रर्नीतिया बनाते हैं अपने आगे के जीवन को सफल करने के लिए या उस लच्छ को पाने के लिए जो लच्छ हमने सोच रखा है जो लच्छ हमने अपने दिल में सजो रखा है तो वो रर्नीति सफल कब होती है वो रर्नीति तब सफल होती है जब हम अ कि हमने कर्म किया था हमें हमारे इच्छा नुसार परिडाम नहीं मिला लेकिन हमारी आत्मसंतुष्टी ये बोलती है ये हमारी आत्मसंतुष्टी बोलती है क्यों कि वास्ता में हमने कर्म किया होता है लेकिन याद रखिए जब हमने कर्म किया होता है तो परिडाम जरूरूर मिलता है यह नियती है कि कार्य का कारण और कार्य करने के बाद उसका परिडाम फिक्स है जो नियती देती है इसलिए कार्य करना है अगर यही सोच के पीछे सब लोग बैठ गए होते तो अब तक जितने लोगों ने इतिहास रचा है उनका नाम इतिहास रचने में नहीं होता वो भी ऐसे ही सोच रहे होते, कि हम करेंगे, अब तक तो पीछे बहुत लोगों ने की मेंद है, हम करेंगे, तो क्या पाजाएंगे, अगर ऐसा unprecedented होता तो अज इतिहास में, हम उन्हें ना पढ़ रहे होते हैं, इसलिए क्या है जब हम परिष्रम की बात करने हैं हमें परिष्रम करके आगे बढ़ना है कोशिस हमारी तरफ से बहुत अच्छी है कोशिस हमारी तरफ से बहुत अच्छी है कि आपको अच्छी चीजे दी जाएं तो आपका भी एक कारी होता है आपका भी एक डायत होता है तो आप समझ गए हैं कि मुझे एक सफल जीवन जीना है और सफल जीवन के लिए यह जो माध्यम होता है जो रास्ता है जो तक्त्य है यह बहुत इंप्वर्टेंट है और यह हमें यहां से मिल रहा है इसलिए मुझे नहीं लगता कि मुझे अलग बताने की जरूरत है आकलन तो आप खुद ही कर सकते हैं क्यों कि विदिकायक नियम है विदिकायक नियम क्या है कि व्यत्य अपना निर्माता स्वतह होता है व्यत्य अपना निर्माता स्वतह होता है उसका निर्मार कोई नहीं कर सकता एक बात दूसरा विदिकायक नियम कहता ह कि विफ्ति का अधिक्त्म हीत उसका अगर कोई कर सकता है तो इसको हम वह कर सकता है क्यों तुर Create अपना नियत वाद है अपने अंदर छुपा हुआ हुआ कुद अपना नेर्धार करता है उसको पता होता है कि हमारा जिवन किस और जाएगा और फिर जिन्दगी बोज कब लगेगी जब हम एक बाप परिस्रम नहीं करेंगे जिन्दगी तभी तो बोज लगेगी नहीं जब हम एक बाप परिस्रम नहीं करेंगे कोई भी डेटा जाए जब समय से हर चीज आपको मिल रहा हो और आप तयार है उस चीज को पाने के लिए तो exams की कोई भी data आप clear कर जाएंगे क्योंकि आपने अपने को बिल्कुल fix कर रखा है मुझे अच्छा लगा मुझे अच्छा लगा कि हमारे अन्य बैचेज में पढ़ने वाले students भी फिर से हम लोगों के साथ खड़े होकर इसी मंच पर फिर से तैयारी करना चाहरे है इसका मतलब है कि हमने कुछ अच्छा दिया है कुछ positive way में दिया है जो वो हमारे साथ फिर से आना चाहरे है तो हमारी कोशिस यहां भी होगी कि उतना ही अच्छा उतना ही सफल बहच आपको दे इसलिए अब उस कड़ी में जहां हम लोग थे आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने के पहले मैं आपके आपके जीवन के निर्थक या आपके जीवन के अर्थ पूर होने के लिए कहूंग तो ऐसी जिन्दगी जीने से क्या फाइदा जिसमें हमारी कोई तुलना ना हो कोई हमारी गरिमा ना हो पहचान तो होनी चाहिए काम करना है जो हमको फिक्र हो उस काम की काम करना है जो हमको फिक्र हो उस काम की ख्वाही से बेकार है तकलीफ की आराम की चलिए अब इसी ब्रिटिस इस्ट इंडिया कंपनी भारत में आकर पहले तो व्यापार करने आती है और कैसे वो 1757, 1764, 1765 की घटना के बाद ये तीनों घटना ये आपको याद होंगा और ये याद रखना है और मैंने इसलिए आपको इतिहास के ये टॉपिक जो थे इतिहास के ये जो में फेक्ट थे इसको मैंने टच किया था और बताया भी था कि कौन-कौन से युद्ध लडने के बाद इश्ट इंडिया कंपनी अब व्यापारिक संस्था ना रह के प्रशासनिक शंस्था की और अग्रसित हो रही है प्रशासनिक संस्था क्यों और अग्रसित हो रही है फिर मैंने बताया था आपको कि यह जो इस्ट इंडिया कंपणी के कर्मचारी थे अब यह कर्मचारी इस्ट इंडिया कंपणी यानि कंपणी में जहां पर यह नियूक्त थे जिसके माध्यम से यह पूर्वी ACI देशों के साथ द्यापार करने के लिए भारत में आये थे अब यह उस कंपणी में नहीं जाते 1765 की जो घटना थी जिसने इनको यह बताया था बंगाल, बिहार, उडिसा की दिवानी किसके पास है तो इन ही कंपणी के करणचारियों के पास है यानि बिटिसर्स के पास है बंगाल, बिहार, उडिसात की दिवानी पाने के बाद यह बिटिसर्स जो बिटिसर्स थे व्यापारी के रूप में भारत में आये थे ये कभी भी company की और ना जाकर बंगाल भ्याद उदिसा में धनुगाई में लग गए भारतियों का जादस जादा मात्रा में शोउसर करने लगे चूंगी और कर वसूलने लगे तो अब यहीं लोग जब कमपनी में नहीं जा रहे और यहां पर यह धनुगाही करने तो यह जादस जादा मात्रा में अमीर होते जा रहे क्योंकि उनका प्रत्यचलाब हो रहा है कमपनी कहा है तो कमपनी घाटे की ओर है कमपनी घाटे की ओर है और घाटे में जा रही कमपनी को उबारने के लिए कमपनी की माली हालत को ठीक करने के लिए जब ये कर्मचारी ब्रिटिस यानि अपने देश लोड रहे है तो ये ब्रिटिस सरकार से ब्रिटिस संसत से क्या मांग करते हैं कि company को बचाने के लिए डूपती हुई company को उबारने के लिए कुछ रिड़ दे देजें क्योंकि company की माली हालत ठीक नहीं है अब British सेरकार, British संसथ और British की जनता भड़क गई क्योंकि ये क्या है अगर company घाटे में है company हमारी किसी भी प्रकार के अच्छे विकास नहीं कर पा रही है उसका develop नहीं हो पा रहा है company से income अच्छी नहीं हो पा रही है आप अमीर होकर लोट रहे हैं ये किस आधार पर हो रहा है यानि अब बृटिस जनता में आकरोज पैदा हो गया बृटिस संसब में इस बात की तिखी टिपडियां होने लगी टिपडियां इस प्रकार होने लगी कि लोगों ने कहा ये जो व्यापारिक एका धिकार लिये हुए British East India Company है इस एका धिकार को समात्त किया जाए और सभी जन मानस को जो ब्रिटिस में व्यापार करने वाले समुदाएं उनको भी छूट दे दिया जाए कि वो पूर्वी ACI देशों के साथ जाएं और व्यापार करें बास्तमन्यार यह पूर्वी ACI देशों के साथ जाएं और व्यापार करें, हमने यहां तक पढ़ा था, जब यह घटना घटती है, और कमपनी की माली हालत ठीक नहीं रहती है, तब क्या किया जाता है, ब्रिटिश संसर्द में ये मुद्दा उठाया जाता है, और तातकालिन ब्रिटिश समराट, तातकालिन ब्रिटिश समराट अथवा ब्रिटिश प्रधान मंत्री, लाड़नाथ के शासनकाल में एक गुप्त समीती बैठाई गई, गुप्त समीती बैठाई गई, और यही गुप्त समीती क्या करती है, भारत आती है, कमपनी का पूरा का पूरा आकलम करती है, कमपनी के एक अरचारियों की दैनिक क्रिया को देखती है, और उसके बाद यह अपना प्रतिवेदन देती है क्या करती है अपना प्रतिवेदन देती है प्रति-वेदन मतलब होता है Report अपना report देती है इसी report के अधार पर पहली बार भारत में इस्थित British इस इंडिया कमपनी को नियंक्रित करने के लिए एक लिखित चार्टर एक्ट दिया गया यानि एक लिखित अधिनियम पारित किया गया और वह अधिनियम किस लिए था कमपनी के कर्मचारियों को नियंक्रित करने के लिए था इसलिए उस अधिनियम को क्या कहा गया उस अधि इस अधिनियम को Regulating Act कहा गया क्या कहा गया है ये क्या है भारती संब्यधानी यह आ बखारती संब्यधानी काल के का विकास को पहला तॉपिक है भारत में 1773 में जो पारित होकर आया है डृबिटिंग एक्ट जो किस पर चर्चा करेंगे इसी रेगुलेटिंग एक्ट पर चल्चा करेंगे 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट किसलिए पारित हुआ था भारती सम्विधानिक विकास के कालखंड का पहला चेप्टर है और बहुत इंपोर्टेंट है ये पहला ऐसा रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से अधिनियम है जिसने भारत में लिखित सम्विधान दिया कंपनी के लिए किन्तु पहली सेड़ी बन गया भारती सम्विधान के लिए रेगुलेटिंग एक्ट किसके शासन काल में पारित हुआ question ये पूछा जाता है British प्रधान मंत्री Lord नाथ के शासन काल में पारित हुआ British 1773 का regulating act पारित करने का उद्देश क्या था अगर question पूछा जाए उद्देश क्या था तो उद्देश था भारत में British सामराज्य को भारत में British सामराज्य को इस्थाहित्व एमम सूद्रिर्टा प्रदान करना याद रखेगा बहुत important है इस्थाहित्व एमम सूद्रिर्टा प्रदान करना इसका उद्देश था किसलिए क्योंकि company के जो कर्मचारी है अब ये क्या कारे कर रहे हैं तो ये company के लिए कारे नहीं कर रहे है ब्रिटिस समराट ने सोचा ब्रिटिस सरकार ने सोचा कि भारत में हमारी जो इस्थी थे भारतियों को पता चले इसलिए ये क्या करते हैं एक लिखित आवेदन देते हैं एक लिखित प्रतिवेदन देशते हैं और जिसको क्या करते हैं तो इसको ये नाम देते हैं 1773 का Regulating Act और इसके प्रावधान बता देते हैं। ये लाड़नात के सासन काल में पारित हो रहा है। उदेश ये भारत में British सामराज को स्थाप पिस्थाई तो एमों सूद रिटता प्रदान करना। फिर क्या था? कम्पनी के प्रशासन पर ब्रिटिश नियंत्रण का प्रथम प्रयास था। क्या था ये प्रथम प्रयास था। जिसके माध्यम से भारत में एक इस्थाईत्व एवं सूद निश्चित शासन विवस्था का आरंब करना था। ना तो इन्हों ने सोचा था कि हम आने वाले 200-200 वर्सों तक शासन करेंगे। ना भारतिएं रिजए तो ती ना भारतियोern ने सूचा था कि एसा चार्टरेक्ट होगा जो हमेंसे बिटिस से ब्रिटिसर्स के यहां उनके संसद्व से पारित होकर भारत में हमेशा भारतियों के लिए कभी Britishers के लिए आता रहेगा मतलब ना Britishers में ये सोचा था ना भारत के मन में ये बात आई थी यानि क्या condition बनी ये चार condition बनी किसको पारित करने की तो ये company को नियंत्रित करने की ये चार condition बनी जो 1773 का regulating act का main fact है कि भाया ये लाइड नाद के सासनकाल में पारित हुआ ये भारत के लिए नहीं आया है ये भारत में इसी company और उनके कर्मचारियों को नियंत्रित करने के लिए आया है इसका मतलब अगर सवाल पूछ लिया जाए तो सवाल सिर्फ simple सा answer क्या होगा कि regulating act regulating act भारत में इस्थित company तथा company के कर्मचारियों को नियंत्रित करने के लिए आया था किसके लिए आया था भारत इस्थित company तथा company के कर्मचारियों को नियंत्रित करने के लिए आया था regulating it इसके द्वारा आप देखेगा इसलिए प्रावधान क्या है क्या क्या किया गया है 1773 के द्वारा क्या कारे किया गया है इसके द्वारा पहली बार 24 सदस्षी बहुत इंपॉर्टेंट है 24 सदस्षी Court of Director का गठन किया गया है किसका किया गया है 24 सदस्षी Court of Director का गठन किया गया है ठीक है यानि इस चार्टर इक थे इसके द्वारा क्या कारे किया गया है 24 सदस्षी Court of Director का गठन किया गया ऐसे Court of Director को Board of Director भी कहा जाता है ऐसे Court of Director को कही कही क्या लिखा होता है Board of Director क्लियर है किसका गठन किया गया यह 24 सदस्षी का था और ऐसे Court of Director में कंपनी की सभी प्रशासनिक और व्यापारिक शक्तिया नहीं थी बहुत इंपोर्टेंट है याद रखिएगा कंपनी की सभी व्यापारिक और प्रशासनिक सकतिया किसमें नहीं थै ऐसे Court of Director में नहीं थै ऐसे Court of Director के सदस्यों का कारेकाल याद रखिएगा गवर्णार जन्राल की कारेकाल नहीं परिसद के सदस्यों का कारेकाल और Court of Director के सदस्यों का कारेकाल में कंप्यूजन होती है इसलिए इसको हम बहुत डिटेल में पढ़ाना और आप इसको समझ ले मैंने बताया कि इस Regulating Act के मादियों से क्या कारे किया गया है तो 24 सदस्य Court of Director का गठन किया गया है जिसे Board of Director भी कहा जाता है ऐसे Court of Director के सदस्यों का कारेकाल कितना था तो ऐसे Court of Dire baker के सदस्यों का कारेकाल चार वर्ष का था ये सदसे प्रतेक छे वर्स में आवकास ग्राण करते थे जैसे हमारे हाँ राजे सभाकारे करती है ये सदस प्रतेक छे वर्स में आवकास ग्राण कर रहे है जबकि इनका कारेकाल कितना है चार वर्स का है और ये court of director अभी company की सारी शक्तियां समेटे हुए है ये बहुत important fact है ये वाला याद रखेगा क्योंकि जब 1784 आएगा दोयद शासन आएगा पिर्स इंडियाइक्ट के माधियम से तब इसमें प्रसासनिक शक्तियां समराट के हाथ में चली जाएगे अभी क्या है अभी दोनों सत्या इसमें समाहित है और ये सदस्यों का कारेकाल चार वसका है जो प्रतेक शे बर्स पे क्या कर रहे है अवकास ग्रहण कर रहे है फिर 1773 के द्वारा क्या किया गया है गवर्नर का पद गवर्नर का पद इसके द्वारा पहली बार गवर्नर जनरल का बना दिया गया है क्या किया गया गवर्नर के पद को गवर्नर जनरल का बना दिया गया और कौन से गवर्नर का तो बंगाल के गवर्नर का और इस हिसाब से गवर्नर जनरल कौन बना है वारिल हेस्टिंग्स बना है पूछा जाता है प्रत्थम गवर्नर्स जन्रल कौन था वारेन हिस्टिंस था बंगाल का गवर्नर था जिसे 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा गवर्नर्स जन्रल बना दिया गया है ऐसे गवर्नर्स जंडल को सहायता देने के लिए चार सदसी एक कारेकारिनी परिसद का गठन किया गया है किसका गठन किया गया है तो गवर्नर्स जंडल को सहायता देने के लिए चार सदसी कारेकारिनी परिसद का गठन किया गया है ऐसे कारेकारिनी परिसद के कंफ्यूज नहीं होना है कंफ्यूज बिलकुल नहीं होना है कोट आप देरेक्टर अलग है और कारेकारिनी परिसद अलग है ऐसे कारेकारिनी परिसद के सदस्य इंगलेंड इस्थित निदेशक बोड के अधीन ऐसे कारेकारिनी परिसद के सदस्य इंगलेंड इस्थित निदेशक बोड के प्रति उत्तरदाई थे किसके प्रति उत्तरदाई थे तो यह अपने कारियों के लिए निदेशक बोर्ड के प्रति उत्तरदाई थी जो इन्हें पांच वर्स कारेकाल के पूरों भी सिफारिश करके बिटिश सम्राद द्वारा इन्हें क्या कर सकता था महाभियोग द्वारा हटा सकता था यानि गव कारेकारणी सदस्यों का कारेकाल पांच वर्स का था ऐसे कारेकारणी परिशत के सदस्य जो गवर्नेस जंदल के परिशत के सदस्य थे इनका कारेकाल पांच वर्स का था किन्तों पांच वर्स पूर होने के बाद भी याद रखेगा जैसे मालीजी इन्हें आज की तारिक पे पद ग्रहन किया सपत लिया, आज की तारिक से पाँच वर्स तक ये बने रहेंगे, और पाँच वर्स माली जे इनका कारेकार पूरा हो गया, तो ये तब तक आस्थाई रूप में बने रहेंगे सदसे, जब तक इनका उत्राधिकारी आकर अपना पद नाग्रहन कर ले, जैस कि हमारे राष्ट्रपत ये रूप राष्ट्रपत के बारे में, जब तक इनका उत्राधिकारी आकर पद नाग्रहन कर ले, तक ये क्या होगा, तो ये अस्थाई सदस के रूप में कारेक करते रहेंगे, पाँच वर्स के कारेकार के पूरो भी, इन्हें महाभियोग द्वा आने के लिए निदेशक बोर्ड को क्या करना पड़ता था, निदेशक बोर्ड के समझ ये बात रखनी पड़ती थी, फिर निदेशक बोर्ड सिफारिस करके बृटिस समराद द्वारा इन्हें पर से हटवा सकता था, क्लियर है, यानि 24 सदसी कोट आप डारेक्टर अलग हो गई है, यहां तक क्लियर है, आप देखिए क्या है, ऐसी कारेकारणी परिशद में निर्णे कैसे लिए जा रहे थे, तो निर्णे बहुमत से लिए जाते थे, ऐसी कारेकारणी परिशद की साधार पे कारे कर रही है, तो ऐसी कारेकारणी परिशद क्या कर रही है, बहुमत के निर्णे की आधार पे कारे कर रही है, माली जे बहुमत किसी मुद्धे पर नहीं हो पाया निर्णे नहीं आ पा रहा है मत दोनों में बराबर बराबर है माली जे एक कंडिशन ऐसी आई कि मत बराबर बराबर है निर्णे नहीं हो पाया ऐसी परिस्थित में गवर्नर्स जनरल को निर्णे हे तु निर्डायक मत देने का अधिकार दिया गया जैसा लोग सब अध्यच के पास होता है निर्डायक मत देने का अधिकार दिया गया यानि बहुमत में निर्डायक बनाए रखने के लिए गवर्नर्स जन्रल को निर्डायक मत का अधिकार दिया गया ये क्या था ये गवर्नर्स जन्रल की कारेकारीडी परिसत थी फिर क्या किया गया है ये गवर्नर्स जन्रल जो अब बंगाल का गवर्नर है गवर्नर्स जन्रल बन गया तो बंगाल का जैसे ही ये गवर्नर्स जन्रल बनता है युद्ध, शांटी, सैनिक, आसैनिक, सभी मामले गवर्नर्जनरल के अधीन सभी मामले किसके अधीन हो गए? सभी मामले गवर्नर्जनरल के अधीन हो गए फिर क्या हुआ है? एक कार और हुआ है कि बंगाल प्रेसिडेंसी के अधीन मद्रास और बंबई प्रेसिडेंसी भी हो गई अब तक जो मद्रास और बंबई प्रेसिडेंसी या अलग थी जो अपने अपने नेरणे अब चाहे वो सैनि मामले में हो चाहे युद्धो शांती के मामले में हो चाहे सिविल मामले में हो अपने अपने नेरणे अलग लेती थी अब वही मदरास और बंबई जो प्रेसिडेंसी आथी वो बंगाल प्रेसिडेंसी के अधीन हो गई क्लियर है यानि 1773 के चार्टर रेक्ट ने क्या किया है भारत जैसे देज के लिए किसी भी प्रकार का कोई शब्द नहीं दिया है अभी किसको उन्होंने लिया है तो उन्होंने अभी तक जो नियम बनाए है जो कानून बनाए है वो अपने कमपनी के कर्मचारी और कमपनी को विवस्तित करने के लिया है तो क्या किया बंगाल फ्रेसिडेंसी का जो गवर्नर था उसको गवर्नर जरिनल बना के आज पास की जो भी प्राम्त थे उसके अधीन कर दिया और उनकी सक्ति को बढ़ा दिया फिर क्या हुआ है इसके माधियम से 1773 के माधियम से एक अन्यकारी ये हुआ है कलकत्ता में क्वेस्चन थोड़ा सा अलग आएगा इसलिए मैंने काटके अलग बनाया चाहा 1773 का प्रावधान करता है याद रखेगा 1773 का प्रावधान में है मतलब इसको अभी हम साल कराते है 1773 का प्रावधान में क्या बात है इसलिए ये बात कही गई है कि 1774 में कलकत्ता में एक सर्वोच न्यायाले स्थापित की जाएगी Q. 1774 में कलकत्ता में एक सर्वोच न्यायाले स्थापित की जाएगी इसका प्रावधान की सदिनियम ने दिया गया अब समझ म्याया मैंने क्या लिखा है इसका प्रावधान 1773 के अधिनियम में दिया गया 1774 में कलकत्ता में एक सर्वोच न्यायाले की स्थापना होगी इसका प्रावधान किस में दिया गया 1773 में दिया गया कलकत्ता में एक सर्वोच न्यायाले का स्थापना हुआ अब मालीजे सन पूछ ले तब आप लिग दीजेगा 1774 में हुआ अब क्लियर है प्रावधान 1773 का बता रहा है कि मैं ये प्रावधान बता रहा हूं कि कलकत्ता में 1774 में एक सरवोच नयाले इस्थापित की जाएगी फिर क्या कहा गया यह अंतिम अपीली नयाले नहीं होगी यह अंतिम अपीली नयाले नहीं होगी तब क्या होगा तो इन्होंने कहा इसके विरोध अपील यानि ये सरवोच नयाले आपको कोई निरेदे देगी तो इस निर्ड़े के विरूद अर्थात इसके विरूद अपील इंगलेंड स्थित प्रीवी कांसिल में की जाएगी कहां की जाएगी इंगलेंड स्थित प्रीवी कांसिल में की जाएगी इसके दिरूद अपील फिर कहां गया है इस सर्वोच न्यायाले में कौन कौन होगा तो इस सर्वोच न्यायाले में कुल चार सदस्य होगे कुल चार सदस्य ये न्यायाले होगा जिसमें कौन कौन सदस्य होगे तो कहा गया एक मुख्य न्यायादीस होगे तथा तीन अन्य न्यायादीस होगे एक मुख्य ने आया धीस होंगे तथा तीन अन्य ने आया धीस होंगे मुख्य ने आया धीस कौन होगा तीनों ने कहा मुख्य ने आया धीस होगा सर, एलिजा, इंपे सर, एलिजा, इंपे अब बाकी तीन अन्य ने आया धीस कौन होगे H.C.L. Hide H.C.L. Hide Chambras और Limister Question पूछा गया है Question पूछा गया है इसमें एक नाम गायब है और Question पूछा गया है आप Question ढूड़िएगा मिलेगा जरूर यानि मुखी नाया धीसों के सरेलिजा इन पे H.C.L. Hide Chambras और Limister थे ये 4 सदसी होगा और ऐसा 4 सदसी जो सर्वोच नाया ले होगा उसमें नाया धीसों की योगिता क्या होगी तो कहा गया ऐसे नाया धीसों को 5 वर्सों के वकालत का अनुभाव होना अनिवार्य है ये कहा तक clear हो आपके ये सारी चीजों को मैंने व्याख्या करके आपको इसलिए बताए एक-एक topic को एक-एक point को उठा के उसके अंतरग जित्ते सवाल बनते हैं जो जो topic उससे जुड़ा हुआ है सारी कोशिस की गई है फिर देखें क्या किया गया है 1773 में चुकि यह regulate करने आया है चुकि यह regulate करने आया है इसलिए यह regulate कर रहा है कमपनी का कोई भी कर्मचारी कमपनी का कोई भी कर्मचारी बिना लाइसेंस के व्यापार नहीं सकता यानि इन्हें अगर नीजी व्यापार करना है तो लाइसेंस लेंगे और नीजी व्यापार की तो मना ही हो गई आपको लाइसेंस लेना अनिवारे है ब्रिटिस संसे फिर क्या कहा गया कमपनी का कोई भी कर्मचारी किसी भी बाहरी भारती व्यक्ति से किसी भी प्रकार का दान उपहार पारितोष नहीं लेगा दान उपहार और पारितोष नहीं लेगा इसका मतलब आप जो बंगाल ब्यार उडिसाम कारे करने हैं ये सब कारे आप नहीं करेंगे ये नहीं कह सकते कि इन्होंने मुझे गिफ्ट किया था इन्होंने मेरे कारें से प्रसंद होकर मुझे पुरसकार दिया था ये किसी भी प् प्रग्राण नहीं करेंगे यह किसके लिए आया था यह कंपनी और कंपनी के करमचारियों को नियंत्रित करने के लिए आया था फिर क्या हुआ है 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट पारित हुआ तो ब्रिटिस संसत ने ये सोचा कि यह जो रेगुलेटिंग एक्ट पारित हो रहा है इससे क्या होगा तो भारत इस्थित कंपनी और उसके करमचारी नियंत्रित होंगे और अब जो है कंपनी सूद्रिन हो जाएगी और कंपनी के कर्मचारी अपने हिसाब से ही कारे कर रहते उन्हें ब्रिटिस सरकार से कंपनी से किसी भी प्रकार का कोई भी भय नहीं दिखा इस वज़ा से 1781 में ब्रिटिस संसक द्वारा एक्ट आफ सेटलमेंट पारित किया गया एक्ट आफ सेटलमेंट पारित किया गया एक नया अधिनियम पारित हुआ 1781 में कौन सा अधिनियम एक्ट आफ सेटलमेंट पारित हुआ और ऐसा एक ताफ सेटल्मेंट जो पारित हुआ इसमें क्या कहा गया? इसमें सबसे पहली बास समझें इस अधिनियम को संशोधात्मक अधिनियम कहा गया क्या कहा गया? संशोधात्मक अधिनियम कहा गया क्योंकि इसके द्वारा पहली बार संशोधन किया गया था इस अधिनियम द्वारा कलकत्ता की सरकार को बंगाल विहार उडिसा बंगाल विहार उडिसा के लिए भी विधि बनाने का अधिकार दिया गया इस प्रकार अब कलकत्ता की सरकार के पास दिधिनियमार के दोसरोथ हो गया अब कलकत्ता की सरकार के पास दिधिनियमार के दोसरोथ हो गया एक तो regulating act के माधियम से बंबाई, मदरास और बंगाल के लिए जो बना रहा है और दूसरा बिहार और उरीसा वीश में सामिल हो गए 17 से 18 सी में इसलिए अब जो है governance general की सर्वोचिता थोड़ी सी और मजबूत हुई governance general की सर्वोचिता थोड़ी सी और मजबूत हुई और एक काम और कर दिया गया बहुत छोटा अधिनियम था यह बहुत छोटा अधिनियम था कि इसलिए लाया गया इसलिए लाया गया कि हो सकता है governance general को थोड़ा सावर पावर देने से क्या होगा तो वहाँ पे regulate अच्छे तरी इसलिए यह दिया गया क्या किया गया है governance in council को मतलब जो governance जंदल की कारे कारेड़ी परिशत थी उसको सर्वोच न्यायाले की अधिकारिता से मुक्त कर दिया गया बहुत important है question कही बार पूछा गया है सर्वोच न्यायाले की अधिकारिता से मुक्त कर दिया गया क्लियर है यानि government general की अधिकारिता को और उसकी परिशत को सर्वोच न्यायाले की अधिकारिता से कमुक्त किया 1780 फिर भी क्या हुआ फिर भी अभी भी company और उसके करणचारियों में सुधार नहीं है अब ब्रिटिस समराट को लग रहा है चूकि इन लोगों ने जो छेत्र जीते थे वो लोगों को पता चल रहा है कि गवर्नर जेनरल द्वारा जीते गए है इन लोगों की जो भूमिया थे इन लोगों के जो छेत्र थे जिस पर इन्हों ने प्रसासन किया था वो भारत में लोगों को लग रहा है कि ये गवर्नर जेनरल का है अब तक किसी को ये नहीं पता कि इनके उपर एक सत्ता और है जो ब्रिटिस संसद है क्लियर है उसको ब्रिटिस संसद अपना पावर दिखाने के लिए और ऐसे कमचारियों और गवर्नर जेनरल पर नियंतर करने के लिए पहली बार लाती है 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट क्या लाती है 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट लाती है और ये 1784 का जो पीट से इंडिया एक्ट था बहुत इंपोर्टेंट था और भारत में पहली बार द्वायद शासन आएगा जो 1858 तक इस्थापित रहेगा 1784 का पीट से इंडिया एक्ट क्या है तो 1784 का पीट से इंडिया एक्ट सबसे पहले ये जान लीजिए कि ये तातकालीन प्रधान मंत्री लाड पीट्स के सासन काल में पारित हुआ है इसलिए इसका नाम क्या रखा गया है इसलिए इसका नाम पीट्स इंडिया एक्ट रखा गया है क्लियर है इसके द्वारा पहली बार कमपनी के कारियों को विभाजित किया गया कमपनी के कारियों को विभाजित किया गया यानि इसके द्वारा पहली बार क्या कारिय किया गया कमपनी के कारियों का विभाजित किया गया और किस प्रकार किया गया तो कम्पनी का जो कार्य था अब याद होगा आपको 24 सदसी कोर्ट आप डाइरेक्टर का बेठन किया गया अधर 173 में जिसमें सारी शक्तियां समाहित थी कौन सी प्रशासनिक और राजनेतिक फिर से इंडिया एट के वादें से क्या किया गया कम्पनी के कार्यों को विभाजन कर दिया गया दो विभाजन हुआ प्रशासनिक और राजनेतिक प्रशासनिक कारे किसके हाथ में रहने दिया गया तो प्रशासनिक कारे राजनेतिक कारे तो रहने दिया गया है प्रसासली कारियों के लिए क्या कारियों के लिए एक बोर्ड का गठन किया गया एक बोर्ड का गठन किया गया जिसे नियंत्रक बोर्ड कहा गया जिसे नियंत्रक बोर्ड कहा गया रथा जिसे बोर्ड आफ कंट्रोल कहा गया क्या कहा गया? बोर्ड आफ कंट्रोल किस कारे के लिए? प्रसासनिक अत्वराजनेतिक क्रियाकलाब को देखने के लिए जबकि व्यापाई क्रिया कलाब किस के पास था तो court of director के पास था यह हमलो किस की बात कर रहे है तो 1784 की बात कर रहे है फिर्स इंडिया एफ्ट की बात कर रहे है अब यह court of director क्या है सॉरी board of control तो यह 6 सदस्य थी यह board कितने सदस्यों की थी तो यह board 6 सदस्यों की थी ऐसे board के सदस्यों की निउक्ति ऐसे board के सदस्यों की निउक्ति कौन करता था ऐसे बोर्ड के सदस्यों की नीती ब्रिटिस समराट द्वारा की जाती थी इसलिए ये किसके प्रति उत्तरदाई होंगे आप समझ जाईए जिसने नीती की है उसके प्रति इसका मतलब ये ब्रिटिस समराट के प्रति उत्तरदाई थे इन छे सदस्यों में कौन-कौन था? इन छे सदस्यों में था एक चांसलर आफ एक्सचेकर, एक राजिस अचिव, प्रिवी कौनसल के मिंबर यानि कमपनी के कारेों का विभाजन करके दो भाग कर दिया गया, व्यापारी कारे किसके हाँ में रहने दिया गया, तो Court of Director के जो की 24 सदसी अभी भी बनी हुई है लेकिन इन पर नियंत्रण के लिए प्रसासनिक जो कारेों को देखने का कारे किसे सवपा गया तो एक नियंत्रण बोर्ड को सवपा गया जो Court of Board आप कंट्रोल कहलाती है जिसमें कुल 6 सदसी थे ऐसे 6 सदसीयों की नियुक्ति कौन कर रहा है ऐसे 6 सदसीयों की नियुक्ति ब्रिटिश समराथ कर रहा है इसलिए ब्रिटिश समराथ के प्रती उत्तरदाई है इन 6 सदसीयों में कौन कौन है एक चांसलर आफेक्षे करें, एक राजे सचीव है, चार प्रीवी कॉंसिल के मिंबर है, क्लियर है, इसलिए पहली बार भारत में कमपनी के माध्यम से ही, द्वैद शासन आरंब हुआ, बहुत इंपोर्टेंट है, द्वैद शासन आरंब हुआ, 1784 में जो कब तर चला, 1858 तर चला बादे उन लोग देखेंगा, 1919 से वो प्रामतों में दिखेगा, तो कब तक चला, 1858 तक चला, पहली बाद भारत में क्या किया गया, द्वैद शासन का आरंब है किया गया, ये जो छे सबस से थे, इनके कारियों की बोर्ड आफ कंट्रोल इसे हम लोग शॉट टर में बी ओसी भी कहते है, बोर्ड आफ कंट्रोल के सदस्यों की बैठक कौन संचालित करता था, तो इनके बैठकों की अधिच्छता राज सचिव करता था बहुत इंपर्टेंट है, राज सचिव करता था, जो की 1793 से सब वेतन कारे करने लगा यानि अभी तक ये वेतन राज सचिव के पदका नहीं लेता है ये राज सचिव के पदका नहीं लेता है, ये राज सचिव के पदका वेतन कब से लेगा? 1793 से लेगा और ये तब तक कारी करता रहेगा जब तक इसके इस्थान पर 1858 में भारत राज्य सचिव नहीं आ जाएगा जब तक भारत सचिव नहीं आ जाएगा तब तब ये अपने कारीयों का उत्तरदाई तो करता रहेगा लेकिन ये बेतन कब से लेगा तो ये बेतन लेगा 1793 से question बहुत important है और ये 1858 तक कार्य कर रहा है कब तक जब तक इसके इस्थान पर भारव राजी सचिम नहीं आ जाता तक तक फिर क्या था जो द्वैड सासन लागू हुई वो कैसे हुई ऐसे समझ लीजे बी ओसी के माधियं से ब्रिटीस सम्राच सासन कर रहा है भाई अपने कारियों के प्रती ब्रिटीस सम्राच के प्रति उत्तर नहीं है और दूसरा काउन कर रहा है Board of Control, 다섯 ने इन्तरट के लिए इसलिए भारत में पहली बार 1784 में द्वैद सासर नाया जो 18 owt तक इस्थापित रहेगा इस अधिनियम दोरा एक कारे और हुआ है इस अधिनियम दोरा एक कारे और हुआ है वो कारे क्या है? वो कार्य जो इस अध्लियम के द्वारा हुआ है एक कारी ये है गवर्नल जन्रल की गवर्नल जन्रल की कार्य कारिणी परिशद कितने सदस्यों की थी जिनका कार्य काल पाच बरस का था चार सदस्यों की थी कब 1773 में 1773 में 1784 के द्वारा इसके सदस्यों की संख्या एक घटात कर क्या कर दी गई है कारे कारेड़ी परिशद के सदस्यों की संख्या एक करके एक घटा कर अब कुल तीन सदस्यों को ही रहने दिया गया है यानि गवर्नर्स अंदल के कारे कारेड़ी परिशद की तीन सदस्य ही सदस्या रहने दिया गया और मिनलाई भी अभी कौन ले रहा है में बहुमस से लिया जा रहा है ये क्या था ये दोहरे शासन का आरंब था जो भारत में कमपनी के कारण पारित होता है कमपनी के कारण मिरमित होता है और 1858 तक धीरे-धीरे ये हर छेत्र को चूता है 1858 तक धीरे धीरे है ये हर छेत्र को चूता है और क्या कहा गया गवर्नर्स जंडल अब युद्ध और शांती के विशेयों पर जब जब किसी भी प्रकार का कार्य करेगा तो उसे ब्रिटीश समराट द्वारा अनुमोदन लेना अनिवार्य होगा गवर्नर्स जंडल अपने कारयों को किसकी निगरानी में करेगा तो राजे सचिव की निगरानी में करेगा इसका मतलब गवर्नर्स जंडल और उसकी परिसत पर नियंत्रड करने के लिए ब्रिटीश समराट ने क्या कारी किया अपने किसी विशेश सदस्यों को ला दिया इसल ब्रिटिस ताज के स्वामित्व के निर्धारण का प्रथम वैधानिक दस्तावेज है बहुत इंपोर्टेंट है प्रथम वैधानिक दस्तावेज है जैसे इसने बता दिया कि जो छेत्र आपको दिखता है जो अधिकार आपको दिखता है वो गवर्नर्स जन्राण और इन काउंसिल का नहीं है वो किसका है तो ब्रिटिस समराज का है इसलिए उसने क्या किया अपने सदस्यों को निल्धारित कर दिया इस एक्ट को पारित करने का मुख्य उद्देश क्या था इस एक्ट को पारित करने का मुख्य उद्देश था ब्रिटिश अधिकारीन छेत्र हे तुँ ब्रिटिश अधिकारीन छेत्र हे तु इसका मतलब कि भारत में जो छेत्र ब्रिटिश समराट के अधिन है जो भी आपको दिखते हैं वो किसके हैं वो ब्रिटिश समराट के हैं वो ब्रिटिश समराट ने पहली बार वैधानिक रूप से इस बात की घोसरा की है और अपने कु इसका मतलब जो कमपनी के कर्मचारी बंगाल विहार उरीसा से चले थे, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से भी नहीं समझे थे, फिर 1781 द्वारा उन्हें समझाने की कोशिस की गई, वहां भी यह नहीं समझे, अब 1784 के माधियम से ब्रेटिस समराट धीरे धीरे आना आरंब हु हो गया है, अब एक ही देश में दो अलग अलग शत्ता कारेकर नहीं है, और याद रिखेगा ये गवर्नर जन्डल आगे चलकर धीरे-धीरे कितना मजबूत होगा, गवर्नर जन्डल को 1786 के अधिनियम, जब हम लोग अगले लेक्टर में पढ़ेंगे, तब देखेगा 1786 क एक बर गवर्नर जन्डल को डाउन किया है, तो अब गवर्नर जन्रल अपनी ताकत के साथ 1786 में आयेगा, जब और प्रसाशनिक सुधार कराएगा, लाड कार नवालीस डावालीस का सासनकाल जब आता है, तो गवर्नर जन्रल की करीमा हो खीजरेग कर दी जाती है, और उसे 1786 के आसपास उसे भारत का भागे विधाता कहा जाने लगा था भारत का भागे विधाता जो था वो 1888 के आगे जब चलना आरंब होता है तब उसे क्या कहा जाता है तब उसे कहा जाता है excellency, your excellency, his excellency यानि इस नाम से संबोधित किया जाता है वो इतना powerful हो जाता है में जो सासक है वो केवल और केवल क्या कर रहा है तो केवल केवल राजे कर रहा है केवल सासन कर रहा है राजे नहीं कर रहा है फ्रांस में राजे कर रहा है सासन नहीं कर रहा है हर जगर कुछ प्रॉद्म है यानि अकेला सासक कहीं राजे करता है कहीं सासन करता है मगर भारत म इसलिए वो कौन है तो भारत का भागी बिठाता है यह पूरे ढंग से डिटेल से हम अब धीरे दीरे आगे के लेक्चर में पड़ेंगे तो आज हमने क्या देखा फिछले लेक्चर में जहां हम सुरू हुए थे पहले एपिसोड के साथ पहले लेक्चर के साथ हमने क्या देखा था कि किस प्रकार भारत में कमपनी आती है कमपनी भारत को ही क्यों चुनती है कमपनी भारत में किस प्रकार अपनी कोठी का स्थापना करती है कैसे वो युद्ध सुरू करती है फिर दूसरे लेक्चर में हमने देखा कि किस प्रकार कमपनी ने बंगाल विहार उडिसा को दिवानी वसूलने का अधिकार प्राप्त कर लिया और कैसे कमपनी बहुत मजबूत होता प्रसासन की ओर मुड़ी है यानि अब व्यापार नहीं करें प्रसासन की ओर मुड़ी है जब प्रसासन की ओर मुड़ी तो वही कमपनी और वही कमपनी के कर्मचारी अपने कारियों में इतने लित होगे कि वो कमपनी को छोड़ दिये कमपनी घाटे में कर्मचारी अमीर है इस बात की जब British अंसर में कारेवाही होती है लोग निंदा करते हैं तब वहां सर वहां से एक अधिनियम चलकर आता है जो होता तो company के लिए लिखी सम्मिधान है लेकिन वो पहली सेड़ी बन जाता है भारती सम्मिधान की और उसके बाद में जाने कितने अधिनियम बनते रह अधिनियम चलकर आप लिए और कभी कभी किस के लिए भारत के लिए तो इस परकार क्या होगा आगे चलते चलते फिर भारती सम्मिधान की और आप जाएंगे यह कौन सा तो यह आज के लेक्चर के बाद हम लोग फिर अगले लेक्चर में क्या पढ़ेंगे इसके आगे 1786 यहां आप देखेंगे कि इस प्रकार बीटो पावर लेकर गवर्नर जर्नल भारत में आता है तो मुझे लग रहा है कि आपको यह चीजे यह क्लास सब समझ में आ रही होंगी तो इसलिए प्लीज इस क्लास को अगर आपको समझ में आ रहे हैं और हमारे यहां जो भी कच्छ आए आपके पास जा रही है वो आपको नियमित अच्छी लग रही है तो लिंक पर जाकर सेयर करें और उस नंबर पर आप लोग बात करें धन्यबाद